मेरे अति प्रिय मित्र, जीवन वृक्ष के इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। आपका स्वागत है और हमें विश्वास है कि आप अपने घर में अपने परिवार के साथ कुशल होंगे और परमेश्वर की आशीष आपके जीवन में होगी। हम लोग दिसंबर के महीने में हैं और दिसंबर का महीना हम लोगों के लिए बहुत ही ख़ास है। क्यों खास है हम लोग सब जानते हैं, क्योंकि इस दिसंबर के महीने में हम लोग अपने उद्धारकर्ता प्रभु यीशु मसीह का जन्मदिन मनाते हैं। इस जन्मदिन के समय में जो हम लोग प्रभु यीशु मसीह का मनाने जा रहे हैं, हम लोग इसके लिए एक विशेष संदेश सुने। और इस संदेश को शुरू करने से पहले मैं एक छोटी सी कहानी या कहूँ छोटी सी घटना मैं आप लोगों को बताना चाहता हूँ। एक रूपा नाम की एक छोटी सी लड़की जो पाँचवीं कक्षा में पढ़ती है, वह सुबह उठी और वो स्कूल जाने के लिए तैयार हुई और तैयार होने के बाद जब वो अपने स्कूल जाने लगी तो उसने अपने बागीचे में उसने देखा एक बहुत ही सुंदर खूबसूरत सा गुलाब का फूल खिला हुआ है, लाल रंग का। उसे बहुत अच्छा लगा, उसने उस गुलाब के फूल को तोड़ लिया और जब वो अपने स्कूल पहुंची तो स्कूल पहुंचने के बाद उसने अपने जो क्लास की टीचर थी उसको उसने उस खूबसूरत फूल को दिया और कहा कि मैडम ये आपके लिए है। उसके उस खूबसूरत गुलदस्ते को या फूल को लेकर के उसकी जो टीचर है वो बहुत खुश हुई। उसने कहा thank you बेटे। और ऐसा कह के उसने पूछा कि तुमने मुझे ये फूल क्यों दिया? तो उस बच्ची ने बताया कि मैं आपसे बहुत प्यार करती हूँ और आप मुझे बहुत अच्छी लगती हैं, इसलिए मैंने ये गुलदस्ता या फूल आपको दिया। उसकी टीचर बहुत खुश हुई। मेरे प्रियो, ये जो क्रिसमस का समय है, एक ऐसा समय है जो हम लोगों के लिए अपने प्रेम के भेंट को दूसरों को देने का है। और इस त्यौहार में हम लोग दूसरों को अच्छे अच्छे पकवान, अच्छे अच्छे सुंदर गिफ्ट देते हैं और दूसरे लोग भी हम लोगों को गिफ्ट देते हैं, उपहार देते हैं और इस प्रकार से हम लोग अपने खुशियों का आदान प्रदान करते हैं। ये बहुत ही सुंदर समय होता है अपने प्रेम को प्रकट करने का। लेकिन क्या आप जानते हैं मेरे प्रियो, हम लोग बाइबल में जब पढ़ते हैं तो एक बहुत ही खूबसूरत उपहार के विषय में, गिफ्ट के विषय में पढ़ते हैं और उसका वर्णन हम लोग बार बार बाइबल में पढ़ करके पाते हैं और वो हम लोगों को मिलता है यूहन्ना रचित सुसमाचार उसका तीसरा अध्याय और उसका सोलहवां वचन।
उसमें इस प्रकार लिखा हुआ है, क्योंकि परमेश्वर ने जगत से ऐसा प्रेम किया कि उसने अपना एकलौता पुत्र दे दिया कि जो कोई उस पर विश्वास करे वह नाश न हो परंतु अनंत जीवन पाए। उस बच्ची ने अपने टीचर को उस गुलाब को दे करके अपना प्रेम प्रकट किया। वैसे ही परमेश्वर भी हम मनुष्यों से प्रेम करता है और वो दुनिया का सबसे बड़ा गिफ्ट उसने हम लोगों को दिया मानव जाति के लिए। और वो ऐसा गिफ्ट था, ऐसा उपहार था जिसकी तुलना हम लोग दुनिया के किसी उपहार से नहीं कर सकते हैं। और वो प्रेमपूर्ण उपहार या भेंट या गिफ्ट जो है वो हमारा प्रभु यीशु मसीह है, जो इस दुनिया में एक छोटे से बच्चे के समान आया। और जब वो आया तो उसने अपने आप को परमेश्वर की सेवा के लिए समर्पित कर दिया और उसने प्रेम का संदेश लोगों को सुनाया और लोगों के लिए अपनी जान को दी। क्रूस पर वो मर गया। और वही नन्हा सा बालक हम लोग जिसका जन्मदिन मनाने जा रहे हैं इस दिसंबर के महीने में 25 तारीख को, ये हम लोगों के लिए बहुत ही अनमोल उपहार है जो प्रभु यीशु मसीह ने दिया है। उस बच्ची ने दिया और टीचर ने लिया। हम लोग भी दूसरों को गिफ्ट देते हैं, दूसरे लोग हम लोगों को देते हैं, हम लोग ले लेते हैं। आज हम लोगों के लिए ये जो क्रिसमस है वो ऐसा ही समय है कि हम लोग परमेश्वर के द्वारा दिए गए उस उपहार को अपने जीवन में ग्रहण कर लें, ले लें, ताकि हम लोग उसके द्वारा मिलने वाले जो जुड़े हुए जो आशीषें हैं, जिसके बारे बारे में हम लोग यहाँ पर वर्णन पाते हैं कि जो उस पर विश्वास करे वो नाश ना हो परंतु अनंत जीवन पाए। प्रभु यीशु मसीह अपने साथ अनंत जीवन को लाया और हम लोगों के लिए जब हम लोग उस पर विश्वास करते हैं वो हम लोगों को अद्भुत रीति से उस अनंत जीवन को प्रदान करता है। मेरे प्रियो, आज हम लोग प्रभु यीशु मसीह के जन्मोत्सव को मनाने जा रहे हैं, उसके आगमन में हैं। और पहले आगमन के समय में यूहन्ना ने यीशु मसीह का के आगमन की तैयारी के लिए लोगों को तैयार करने के लिए उपदेश दिया और उसने कहा, मन फिराओ क्योंकि स्वर्ग का राज्य निकट आ गया है। आज हम लोग की का दायित्व है, हम लोगों का की जिम्मेदारी है कि हम लोग प्रभु यीशु मसीह के द्वितीय आगमन के लिए लोगों को जागृत करें, तैयार करें और संदेश दें और कहें कि मन फिराओ क्योंकि स्वर्ग का राज्य निकट आ गया है। मेरे प्रियो, इस क्रिसमस के समय में हम लोगों का ये दायित्व है, ये जिम्मेदारी है कि हम लोग लोगों को न सिर्फ उपहार दें, न सिर्फ उनको खाने के लिए बुलाएं, न सिर्फ उन्हें अच्छे पकवान दें, बल्कि उसको प्रेम का संदेश भी दें, ताकि वे लोग हमारे उस संदेश के द्वारा प्रभु यीशु मसीह को जो सच्ची ज्योति है अपने उद्धारकर्ता के रूप में ग्रहण कर सकें, ताकि हमारे लिए भी ये क्रिसमस सार्थक हो सके और उनके लिए भी जो लोग यीशु मसीह को ग्रहण करेंगे उन लोगों के लिए भी ये क्रिसमस का समय सार्थक हो सके।
ये क्रिसमस आप लोगों के लिए बहुत शुभ हो, मंगलमय हो। परमेश्वर इस समय आपको बहुत आयत से आशीष दे और क्रिसमस की बहुत बहुत बधाइयाँ। परमेश्वर आपको बहुत आयत से आशीष दे। आमीन।